हेलो फ्रेंड्स एम एसकोडर में आपका स्वागत है आज वीडियो में जानेंगे हम लूक्स के बारे में कि जावा स्क्रिफ्ट के अंदर कोण कोल से लूक्स होते हैं और लूप का यूद हम क्यों करते हैं तो चलिए पहले हम यहापर एक । फाईल बना लेते हैं तो फाइ आपको किसमें बोलाए कि अपना नाम दो बार प्रिंट करो तो आप क्या करोगे console.log करोगे और यहाँ पर आप अपना नाम ABC जो भी है आपका नाम वो यहाँ पर लिख लोगे और यहाँ पर आओगे लोड और आपका जो भी फाइल का नाम है वो यहाँ पर आप ऐसे लोगे JS और एंटर की प्रेश कर दोगे उसने फिर बोला कि आप अपना नाम इस तरह से तीन बार प्रिंट करो तो आप क्या करोगे तीन बार ऐसे ही console लिखोगे और एंटर की प्रेश कर दोगे लेकिन उसकी डिमांड बढ़ती जा रही है वो उसने आपको बोला कि 100 टाइम आप अपने नाम को प्रिंट करो तो उसकेस में क्या होगा कि आप 100 टाइम तो अपने console टाइप कर दोगे लेकिन जो आपका प्रोजेक्ट है वो बहुत ज्यादा हैवी हो जाएगा कोंप्लेक्स हो जाएगा और coding से आपका interest खतम हो जाएगा तो इन चीजों से बचने के लिए यादि कि आपके time को save करने के लिए हमारे पास एक loop का concept होता है loop का काम क्या होता है कि एक single line को हम जितनी बार चाहे प्रिंट करा सकते हैं जैसी आपकी requirement है तो देखें इसी line को हमने क्या किया तीन बार यहां पर use कि अगर हमें इसको 10 टाइम प्रिंट करना है तो हम 10 टाइम यहां पर इसको ऐसे ही type करेंगे लेकिन अगर मैं ऐसे करूँ और हमारे पास सिर्फ यह line और इस line को मैं 10 बार प्रिंट करा दूँ तो उसके लिए हमें loop की जरूद होता है तो loop यहां पर कही नहीं type के loop होते हैं जावा स्क्रिप्ट के अंदर तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे फोर loop के बारे में तो सबसे पहले आप four keyword यूज करते हो और यह तीन इसके sections होते हैं पहले section में आप क्या करते हो initialization का काम करते हो जैसे हमें लिया है पर और एक variable आई लिया और इसके i की value 10 से कम है या 10 के equal है यानि कि जब तक i की value 10 से कम होगी या 10 के equal होगी तब तक हमें लूप चलाना है और last में आपको क्या करना है i की value को ऐसे increment करता जाना है तो यहाँ पर जो i++ है इसका मतलब होता है i बराबर i++ 1 हम इस तरह से भी लिख सकते हैं इस i++ को या फिर हम ऐस यूज कर लेते हैं अब हम इस line को यहां से copy करते हैं और यहाँ पर इसको paste कर देते हैं और दोबारा से अपने इसी program को run करके देखते हैं तो देखे जैसे हमने run किया तो आप देख सकते हो कि 10 time हमने इसको यहाँ पर print करा दे यानि कि for loop का जो concept हमें JavaScript ने दिया हुआ है उसक आई ऑ ऐ ऐसे space लेंगे और आई ले लेंगे तो हहाँ पर दैकि क्या होगा कि i की value कितने हमने यह लिवय कि यहा पर ली है जैसे हम यहाँ पर 10 को अठाकर 5 कर देथें तो यहाँ पर देखे 5 time हम i की value को यहाँ पर print करा सकते हैं तो आप देख सकते हो कि i की value 1 से लेकर 5 time यह तो हाँ table print करने के लिए हम क्या करेंगे यही condition लेंगे जैसे हमने 2 का table print करना है तो 2 multiply i तो यहाँ पर देखे सबसे पहले i की value 1 होगी तो 1 into 2 2 print होगा फिर i की value यहाँ पर आगर 2 हो जाएगी तो यहाँ पर 2 into 2 4 हो जाएगा तो इस तरह से condition चलती रहेगी जब तक i की value time के बराबर ना हो जाए तो इसको हम यहाँ पर run करके देखते हैं और आप यहाँ पर देख सकते हो कि जो 2 का table है वो हम यहाँ पर पूरा print करा पा रहे हैं तो इस तरह से हम for loop को use करते हैं for loop को use करके हम अपना बहुत सारा time को क्या करते हैं save कर सकते हैं तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि for loop हम कैसे use करते हैं आप इसके ओपर और भी बहुत सारे program बना सकते हो जिससे आप for loop से related आपके understanding और कापी अच्छी हो सकती है तो आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही रखते हैं अगर ये वीडियो आपको helpful लगी हो तो इस वीडियो को like करके इस चैनल को ज़रू सब्सक्राइब कर लिजेगा thanks for वोतुल